हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने स्टडी कोप यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज अपन रखने वाले हैं रिवाइज टेस्ट। जो आपकी क्विज थी उस क्विज के रिवाइज टेस्ट का अपना क्रम चल रहा था, तो आज अपन टॉप मोस्ट क्वेश्चन को शामिल करेंगे और कल से अपनी क्विज जो है कंटिन्यू रखेंगे। ये अपनी क्विज जो है अधूरी रह गई थी नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से, तो आज हम इसको क्लियर करने वाले हैं पूरी तरीके से, है ना। काफ़ी मोस्ट सवाल इसमें रहने वाले हैं। तो चलिए आज की क्विज को शुरू करते हैं। आज की क्विज का जो पहला सवाल है वो आपके समक्ष ये है, निम्न में से कौन सा असुमेलित है? निम्न में से कौन सा असुमेलित है? तो असुमेलित है मतलब जो गलत है वो अपन को अलग करना है, है ना, वो आंसर देना है। हमीर रासो, हमीर रासो के सामने लिखा है जोधराज, पृथ्वीराज रासो के सामने लिखा है चंद्र बरदाई, हमीर महाकाव्य के समक्ष लिखा है नरपति नालय, पृथ्वीराज विजय के समक्ष लिखा है जयानक भट्ट। तो इनमें से जो गलत है, किस ग्रंथ को, किस पुस्तक को जिसने नहीं लिखा उसके लेखक का नाम सामने गलत लिखा है, वो अपन को उत्तर देना है। तो देखिए यहाँ जो सही जवाब होगा वो होगा हमीर महाकाव्य। क्या हो जाएगा? हमीर महाकाव्य। यहाँ सही जवाब यहाँ हो जाएगा। ये असुमेलित है, सुमेलित नहीं है। अच्छा, तो हमीर महाकाव्य लिख किसने दिया था? हमीर महाकाव्य लिखा था नरपति नालय ने नहीं लिखा, बल्कि नयन चंद्र सूरी ने लिखा। किसने लिखा? नयन चंद्र सूरी ने। ठीक है, तो नयन चंद्र सूरी ने इसको लिखा था। हमीर रासो को किसने लिखा? हमीर रासो को जोधराज ने ही लिखा था। पृथ्वीराज रासो को चंद्र बरदाई ने ही लिखा था। पृथ्वीराज विजय है, इसको किसने लिखा? जयानक भट्ट ने लिखा। यहाँ मैं आपको एक चीज़ बताऊं, पृथ्वीराज रासो और चंद्र बरदाई, पृथ्वीराज विजय और जयानक भट्ट, तो ये क्या होता है, ये क्रॉस बाइंडिंग हो जाता है कई बार कि पृथ्वीराज रासो को जयानक भट्ट लिख देता है और पृथ्वीराज विजय को कौन लिख देता है, चंद्र बरदाई लिख देता है। तो ये गड़बड़ हो जाती है, सेम से नाम है। तो आप ये याद रखना, पृथ्वीराज के लास्ट में जो ये विजय आ रहा है ना, विजय को कौन लिखेगा? विजय इज इक्वल्स टू जय, मतलब विजय जयति जय ही तो होता है। तो आप कर सकते हैं पृथ्वीराज विजय, सीक्वेंस बिठा लीजिए ताकि मिक्सअप ना हो। तो क्या करेंगे, पृथ्वीराज विजय किसने लिखी? जयानक भट्ट ने लिख दिया है ना, कि जय का मतलब क्या होता है, विजय होता है, विजय का मतलब जय होता है। तो दूसरा जो बचा है पृथ्वीराज रासो, वो अपने आप क्या लिख देगा, चंद्र बरदाई लिख देगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल, भरतपुर संभाग में करौली को किस संभाग से शामिल किया गया था? भरतपुर जो है ये अपना नवीनतम संभाग है, मतलब सातवां। तो ये सवाल भी याद कर लीजिए कि राजस्थान में कुल कितने संभाग है, तो कितने संभाग है, सात संभाग है। भरतपुर जो राजस्थान का सबसे नवीनतम संभाग है, चार जून 2005 को इसके संभाग बनने की अधिसूचना जारी की गई थी। इसमें टोटल जो जिले हैं वो कितने हैं, चार जिले हैं, है ना। तो चार जिले हैं, कौन कौन से हैं? भरतपुर, धौलपुर, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करौली। ठीक है, तो ये चार जिले हैं, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर और करौली। सवाल ये है कि भरतपुर संभाग को, भरतपुर संभाग में करौली को किस संभाग से शामिल किया गया था? मतलब भरतपुर संभाग बनने से पहले ये चार जिले किसी न किसी संभाग के हिस्से थे, तो वो जो है वो पूछा गया कि भरतपुर संभाग में जो करौली जिला है अभी वो कौन से संभाग से शामिल किया गया। तो देखिए ये जो है भरतपुर, ये क्या करता है? भरतपुर शक करता है। क्या करता है? शक करता है। किस पर करता है? कोटा पर। किस पर करता है? भरतपुर वाले शक करते हैं। किस पर करते हैं? डाउट करते हैं कोटा वालों पर। ठीक है, तो शक करते हैं कोटा पर, है ना। और मतलब भरतपुर वाले शक करते हैं कोटा पर, ठीक। और भरत जो है ना, इस भरत नाम के व्यक्ति को, है ना, भरत नाम के व्यक्ति को धोया कहाँ? भरत नाम के व्यक्ति को धोया था जयपुर में। कहाँ धोया? जयपुर में। तो ये दो तरीके हैं याद रखने के, है ना, अलग-अलग जिलों के कि किस संभाग से शामिल किया गया। तो भरतपुर वाले शक करते हैं कोटा पे, है ना। इसका मतलब क्या हुआ? सवाई माधोपुर और करौली, ये दो जिले कौन से संभाग से शामिल किए गए थे भरतपुर में? कोटा से, ठीक है। और भरत को धोया, मतलब कहते हैं ना कि भरत नाम मतलब किसी लड़के को पीट दो तो कहते हैं धो डाला उसे, है ना। तो भरत को धोया कहाँ? भरत को धोया जयपुर में। तो भरतपुर, भरतपुर संभाग में भरतपुर और धौलपुर जो है वो कहाँ से लिए गए हैं? जयपुर संभाग से ये लिए गए हैं, ठीक है। तो भरतपुर संभाग में करौली को कहाँ से लिया गया है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कोटा हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, अलाउद्दीन खिलजी ने सिवाना का दुर्ग जीतकर किसे सौंपा था? तो अलाउद्दीन खिलजी जो है मुगल शासक, इसने सिवाना दुर्ग, है ना, इस सिवाना दुर्ग को जीतकर किसे सौंप दिया था? सिवाना को अलाउद्दीन खिलजी ने जीता था 1308 में, और 1311 में किसको जीत लिया था? जालोर को जीत लिया था। इसी सिवाना को जालोर दुर्ग की कुंजी कहते हैं। क्या कहते हैं? जालोर दुर्ग की कुंजी। तो इसी सिवाना को जालोर दुर्ग की कुंजी कहा जाता है। 1308 में इस पर जो शासन कर रहा था वो था शीतल देव, ठीक है। और शीतल देव था ये जालोर दुर्ग के शासक कान्हड़ देव का भतीजा था। तो इसने क्या किया, जब अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करने आ रहा था, सीधा किस पर? सीधा आक्रमण करने आ रहा था जालोर पर। तो बीच में ही इसने शीतल देव ने रोक लिया अलाउद्दीन खिलजी को और ललकार कर कहा कि अरे मूर्ख, कहाँ जाता है जालोर का जीतने के सपने देखने वाले, पहले दो दो हाथ मुझसे तो कर ले, पहले मुझसे तो टकरा ले, फिर जाना काका के पास तो, ठीक है। तो इस प्रकार से 1308 में ये जालोर दुर्ग की कुंजी कहलाता है सिवाना, इसको जीता था। तो सवाल ये है कि सिवाना को जीतकर अलाउद्दीन खिलजी ने किसको सौंप दिया था? तो किसको सौंप दिया था? कमालुद्दीन कुर्ग को सौंप दिया था। किसे सौंपा था? कमालुद्दीन कुर्ग। इस सवाल का सही जवाब होगा।
चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, अरावली पर्वतमाला का निर्माण हुआ। तो अरावली पर्वतमाला जो है, इस अरावली पर्वतमाला का निर्माण निम्न जो ऑप्शन है इनमें से चुनना है। अरावली जो अरावली है, इस अरावली का पिता किसे कहते हैं? अरावली का पिता कहा जाता है अरब सागर को। किसे कहते हैं? अरब सागर को कहा जाता है, ठीक है। तो अरब सागर को अरावली का पिता कहा जाता है। और अरब सागर की जो रानी है वो किसको कहा जाता है? वो कहा जाता है कोची को। किसको कहा जाता है? कोची, है ना। तो कोची को कहा जाता है। अरावली का पिता अरब सागर और अरब सागर की रानी कहते हैं कोची को, ठीक है। तो ये आगे देखिए, अरावली पर्वतमाला का निर्माण हुआ, तो इसमें से प्री कैम्ब्रियन काल, क्रिस्टियन काल, प्लीस्टोसिन काल, तो इसमें से सही जवाब होगा प्री कैम्ब्रियन कल्प या प्री कैम्ब्रियन काल बोलते हैं इसे, ठीक है। तो अरावली का जन्म प्री कैम्ब्रियन कल्प या प्री कैम्ब्रियन काल से हुआ, ठीक है। और दक्षिणी जो पूर्वी पठारी भाग था अपना, दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग, इसका हुआ था किससे? क्रिस्टियन कल्प से, है ना। तो इसका हुआ था दक्षिणी पूर्वी, दक्षिणी ये पठारी जो अपना भाग है जिसे अपन हाड़ौती का पठार वगैरह कहते हैं ना, तो ये जो दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश है इसका निर्माण हुआ क्रिस्टियन कल्प से, ठीक है। और जो बाकी दो अपने बच गए हैं, जैसे मैदान बच गया और मतलब मरुस्थल बच गया, तो इन दोनों का निर्माण किससे हुआ? प्लीस्टोसिन कल्प में हुआ था, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। जयपुर को गुलाबी रंग में किसने रंगवाया था? तो जयपुर को गुलाबी रंग में रंगवाने वाले कौन थे? जयपुर को गुलाबी रंग में रंगवाया था किसने? राम सिंह सेकंड ने। तो राम सिंह सेकंड ने जयपुर को गुलाबी रंग में रंगवा दिया, ठीक है। प्रताप सिंह ने क्या किया भाई? प्रताप सिंह ने जो है ये अपना हवा महल है इसका निर्माण करवाया था। सवाई जय सिंह ने जयपुर को बसाया था और ईश्वरी सिंह ने ईसर लाट, जिसे सरगासुली कहते हैं, उसका निर्माण करवाया था। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, मूल अधिकारों में शामिल समानता के अधिकार का वर्णन कितने अनुच्छेदों में किया गया है? तो मूल अधिकार में जो अपने छह मूल अधिकार हैं इनमें समानता का अधिकार है, इसका जो इसमें जो कितने अनुच्छेदों में इसका वर्णन किया गया है ये बताना है। ऑप्शन है चार, पाँच, छः या फिर तीन। तो ये जो समानता का अधिकार है ये है एक राइट ऑफ इक्वलिटी कहते हैं, ये है चौदह से लेके अठारह तक, ठीक है। तो कितने हुए? गलती मत कर देना, चौदह को अठारह से देखते हो तो गैप चार नज़र आता है, लेकिन ये रियल में है क्या? पाँच। तो काउंट करते हैं तो चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, तो पाँच अनुच्छेदों में है। अक्सर गड़बड़ की जाती है यहाँ और चार ही उत्तर कर दिया जाता है, लेकिन इसको सही काउंट करते हैं तो क्या आता है आंसर? इसका पाँच आता है। तो समानता का अधिकार कितने अनुच्छेदों में है? पाँच अनुच्छेदों में इसका वर्णन किया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
अगला सवाल काफ़ी अच्छा है, दिल्ली व पुडुचेरी विधानसभा को राष्ट्रपति निर्वाचक मंडल में कब शामिल किया गया? तो दिल्ली और पुडुचेरी जो है ये है, ये मतलब क्या है कि जैसे राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल है, राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है तो उसमें जब वोट डालते हैं तो उस वोट डालने में निर्वाचक जो मंडल है उसमें राज्यसभा, लोकसभा और राज्य की विधानसभाएं जो है इनके निर्वाचित सदस्य वोट डालते हैं, ठीक है, इनके निर्वाचित सदस्य वोट डालते हैं। तो ये जो पूछा है कि दिल्ली पुडुचेरी विधानसभा है इसके सदस्यों को निर्वाचक मंडल में कब शामिल किया गया? तो फ्रेंड्स इसको शामिल किया गया था सत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ, उसके द्वारा इन दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा को भी राष्ट्रपति निर्वाचक मंडल में शामिल कर दिया गया। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा 1311 ईस्वी में जालोर पर आक्रमण के समय कान्हड़देव के साथ विश्वासघात किसने किया? तो अभी अपन ने देखा था कि 1308 में सिवाना को जीता था, 1311 में जीता अलाउद्दीन खिलजी ने किसको? इसको जालोर को, ये जालोर को और ये सिवाना को, ठीक है। तो देखिए ये पूछ रहा है कि जालोर पर आक्रमण जब 1311 में हुआ तो कान्हड़देव के साथ विश्वासघात किसने किया था, है ना। तो दोनों जगह विश्वासघात किया गया था, शीतल देव के साथ और कान्हड़देव के साथ भी, है ना। तो ये कमालुद्दीन गुर्ग, इसको तो सौंप दिया गया था किला, ठीक है। और ये भावला पंवार था ना, इसने किया था 1308 में शीतल देव के साथ। और दैया बीका है ना, इस दैया बीका ने किया था जालोर दुर्ग में विश्वासघात किया कान्हड़देव के साथ, ठीक है। अब अच्छा, ये दोनों जो है ना, भावला और दैया, दोनों ने ही काका भतीजा के साथ विश्वासघात किया था। कंफ्यूज होकर गलत कर दिया जाता है, लेकिन देखिए ये जो है नाम जब आए दैया बीका, है ना, तो इसमें ये जो है उत्तर लेके आ रहा है ये नाम, ठीक है। दैया बीका जब पूरा नाम आएगा तो नाम तो पूरा आएगा, है ना। तो ये देखो, ये कान्हड़देव था ना, जालोर का शासक कौन था? कान्हड़देव, है ना। तो ये यही तो कह रहा है कि कान्हड़देव को किसने धोखा दिया। तो देखो इसके दैया बीका के नाम में फिट कर दिया गया है कान्हड़देव का का पहला वर्ड, ये देखिए, है ना। तो दैया बीका ये उत्तर खुद लेके आ रहा है, तो दैया बीका कर देगा किसके साथ, का से कान्हड़देव बना देना, तो भावला पवार ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा किस पे, शीतल देव पे। तो ये आपका कन्फ्यूजन यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आप सही कर पाओगे। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। मूमल गीत किस क्षेत्र का लोकगीत है? तो दोस्तों मूमल जो है ये किस क्षेत्र का लोकगीत है? मूमल है जैसलमेर का। किसका है? जैसलमेर जो है यहाँ का ये लोकगीत है, ठीक है।
तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, धौलपुर को राजस्थान का सत्ताईसवां जिला कब बनाया गया? तो ये जब क्विज में पढ़ा रहा था आपको, है ना, तो उसमें डिटेल्स के साथ मैंने आपको समझाया है ये राजस्थान के सभी जिले कब कब बनाए गए। तो यहाँ सही जवाब होगा पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को सत्ताईसवां जिला कौन बना था? धौलपुर बना था। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है राजस्थान का क्षेत्रफल। राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तो राजस्थान के क्षेत्रफल में आपको ऑप्शन दिया गया है एक बत्तीस एक सौ चालीस वर्ग किलोमीटर, तीन बयालीस दो सौ तीस वर्ग मील, एक बत्तीस एक सौ चालीस वर्ग मील, तीन छत्तीस आठ सौ आठ वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो इसमें से जो सही जवाब होगा वो होगा एक बत्तीस एक सौ चालीस वर्ग मील, इसका सही जवाब होगा। तीन छत्तीस आठ सौ आठ वर्ग किलोमीटर ये क्या है? ये राजस्थान का ग्रामीण क्षेत्रफल है। राजस्थान का ग्रामीण क्षेत्रफल कौन सा होगा? तीन छत्तीस आठ सौ आठ वर्ग किलोमीटर होगा। पाँच हजार चार सौ इकतीस वर्ग किलोमीटर जो है ये राजस्थान का शहरी क्षेत्रफल है। ठीक है, और तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर ये क्या है? ये राजस्थान का वर्ग किलोमीटर में क्षेत्रफल है। और एक बत्तीस एक सौ चालीस वर्ग मील ये राजस्थान का क्षेत्रफल है वर्ग मील में। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, राजस्थान में के बिल्कुल बीचों बीच होकर गुजरने वाली उत्तरी अक्षांश रेखा कौन सी है? तो राजस्थान के जो बीच, राजस्थान के बिल्कुल बीचों बीच से गुजरने वाली जो अक्षांश रेखा है वो कौन सी है? वो है सत्ताईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। कौन सी है? सत्ताईस डिग्री उत्तरी अक्षांश राजस्थान के बीचों बीच से गुजरने वाली अक्षांश रेखा है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, राजस्थान में शाम के भोजन को, शाम कह दो चाहे रात कह दो, राजस्थान में शाम के भोजन को क्या कहते हैं? तो राजस्थान में शाम के भोजन को क्या कहते हैं? सीरावण, कलेवो या ब्याड़ू, है ना। तो देखो सीरावण किसे कहते हैं? सीरावण में मैंने आपको याद करवाया था कैसे। सीरावण है कृषकों का, कृषकों का सुबह का भोजन। क्या है? कृषकों का सुबह का भोजन क्या कहलाता है? सिरावण कहलाता है। ठीक है, इसको मैंने याद करवाया था कि अपन जो है तो क्या कहते हैं, अपन कहते हैं कि सिराणे, सिराणे बोला ना, हाँ। तो कृषक जो है वो क्या करते हैं, खेती वाला जो कृषक है वे क्या करे कि सिराणे लेर सोवे, सिराणे लेर सो जाए, या मान लो कुछ भी है ना, राबड़ी रोटी बाजरा की लेके सो गया सिराणे, और दिन के उठा मुंह धोए और का खा के टुल गया खेत में, है ना, तो इनके क्या है सिरावण क्या है, ठीक है। कलेवो काई वह, कलेवो क्या है जो आपा सुबह पहली आपा करिया करा, ठीक है। और जो ब्यालू है वो ब्यालू काई वह, और रात को या शाम को भोजन जो है बिन राजस्थान में के कहो जाए, ब्यालू कहो जाए भाई, ठीक है। ब्यालू कि ब्यालू कर लिया, सुने गो दादी वगैरह दादाजी वगैरह से कि ब्यालू कर लियो, है ना। तो शाम का या रात का भोजन के कहो जाए, ब्यालू कहो जाए, ठीक है। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, दिल्ली की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? दिल्ली की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो दिल्ली की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुषमा स्वराज थी, ठीक है। तो दिल्ली की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी सुषमा स्वराज। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। रणकपुर प्रशस्ति के लेखक कौन थे? तो रणकपुर जो प्रशस्ति है, इस रणकपुर प्रशस्ति के लेखक पूछे हैं कि इसके लेखक कौन थे। तो रणकपुर प्रशस्ति है ना, रणकपुर प्रशस्ति के लेखक थे देपाक। कौन थे? देपाक थे। अच्छा, जैन मुनि जेता किसके थे? ये थे राय सिंह प्रशस्ति। और दोस्तों राय सिंह प्रशस्ति कहाँ है? राय सिंह प्रशस्ति बीकानेर, ठीक है। तो राय सिंह प्रशस्ति के थे जैन मुनि जेता, ठीक है। अच्छा, इसको ऐसे याद कर लीजिए भाई, राय सिंह प्रशस्ति कहाँ थी? बीकानेर, ठीक है, बीकानेर में राय सिंह प्रशस्ति थी। अच्छा, जूनागढ़ कहाँ है? जूनागढ़ भी बीकानेर है। तो जूनागढ़ देखो, जैन मुनि जेता ऐसे जय जय आ रहा है ना, तो ऐसे जूनागढ़ को जोड़कर राय सिंह प्रशस्ति जोड़ लीजिए बीकानेर, ठीक है। महेश भट्ट, महेश भट्ट ने कौन सी प्रशस्ति लिखी? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति। और आपको पता है कीर्ति स्तंभ सात मंजिला पचहत्तर फुट ऊंचा, और ये किसको समर्पित है? आदिनाथ। आदिनाथ कौन थे? जैन धर्म के पहले तीर्थंकर थे, तो उनको समर्पित है। रणछोड़ भट्ट तेलंग ने कौन सी प्रशस्ति लिखी थी? इन्होंने लिखी थी राज सिंह प्रशस्ति। कौन सी? राज सिंह प्रशस्ति। और राज सिंह प्रशस्ति कहाँ है? राजसमंद में है भाई राज सिंह प्रशस्ति। अच्छा, राजसमंद में राज सिंह प्रशस्ति है, इसके लेखक रणछोड़ भट्ट तेलंग। तो यहाँ जो है राजसमंद झील है, इसके किनारे नौ चौकी की पाल है, जिस पर 25 बड़े बड़े शिलालेखों में लिखी हुई है राज सिंह प्रशस्ति, जो विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति है, ठीक है। तो विश्व की सबसे बड़ी प्रशस्ति है राज सिंह प्रशस्ति, और उसको लिखा था किसने? रणछोड़ भट्ट तेलंग ने। 25 शिलालेख याद रखिएगा, नौ चौकी की पाल याद रखिएगा। और याद दिलवा दूं, राजसमंद झील की नींव किसने रखी थी? घेवर माता के द्वारा रखी गई थी। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल, मेवाड़ की आंख किसे कहते हैं? तो मेवाड़ की आंख किसे कहते हैं? मेवाड़ की आंख कहते हैं भाई कटारगढ़ को। किसको कहते हैं? कटारगढ़। कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर एक दुर्ग और स्थित है, उसको क्या कहते हैं? कटारगढ़ कहते हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
कटारगढ़, याद रखिएगा। अगला सवाल है, राजस्थान की ऊंची चोटियों का आरोही क्रम कौन सा? आरोही क्रम के अनुसार सही विकल्प चुनिए। तो आरोही क्रम पूछा है, अवरोही क्रम वो होता है जो घटते हुए क्रम में होता है, आरोही क्रम वो होता है जो बढ़ते हुए क्रम में होता है। तो बढ़ता हुआ क्रम कौन सा है भाई? छोटा सा बड़ा, है ना। तो यहाँ मैंने बताया था चाल गुरु शेर जगह, है ना, गुरु शेर जगह चाल, ऐसे था, गुरु शेर जगह चाल, है ना। तो गुरु शेर जगह चाल, ठीक है। तो गुरु शिखर, शेर जगह, अचलगढ़, ये क्या है? ये है घटते हुए क्रम में। बड़ी आई ना पहले, बड़ी के बाद में छोटी छोटी छोटी, ऐसे है ना। अपन को क्या पूछा है? आरोही क्रम पूछा है। आरोही क्रम कौन सा है? अवरोही, तो अवरोही तो होता है घटता, तो ये तो रहा भाई अवरोही क्रम, ठीक है। और अपन को कौन सा पूछा है? आरोही क्रम। इसका उल्टा देखिए, अचलगढ़, जरगा, शेर, गुरु शिखर। तो सही जवाब कौन सा होगा? ये जवाब होगा अचलगढ़, जरगा, शेर, गुरु शिखर, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, राजस्थानी लोक कला व संस्कृति में सीठने क्या है? तो राजस्थान की लोक कला व संस्कृति जो है इसमें सीठने है क्या भाई? लोकगीत है या फिर गाली गीत है या फिर निकासी गीत है? जी बताइए क्या है? तो इनमें से जो है सीठने कहते हैं गाली गीतों को। किसके कहते हैं? गाली गीतों को कहते हैं सीठने, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, राजस्थान की सबसे बड़ी सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? सवाल के कहने का मतलब ये है कि जो अपना राजस्थान राज्य है इसमें जो जैसे पंजाब है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है, गुजरात है, ये ऐसे कुछ करके पांच जो राज्य हैं अपने साथ अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं, इंटर स्टेट जो बाउंड्री बनाते हैं। इस इंटर स्टेट बाउंड्री की जो इसमें अपने राजस्थान के जिले जो सीमा बनाते हैं उनमें से कौन सा जिला ऐसा है जो दूसरे किसी राज्य के साथ सर्वाधिक लंबी सीमा बनाता है? तो ये कौन सा है? ये है झालावाड़। झालावाड़ जो है राजस्थान की सबसे बड़ी सीमा अन्य राज्य के साथ साझा करता है। और सबसे कम कौन सा करता है? ओवरऑल सबसे कम करता है बाड़मेर, सबसे कम, है ना। तो झालावाड़ बाड़मेर का ग्रुप याद रखिए, सबसे कम करता है बाड़मेर। किसके साथ करता है भाई? गुजरात के साथ, गुजरात, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। निम्न में से कौन सा नृत्य भीलों से संबंधित नहीं है? तो निम्न में से कौन सा नृत्य भीलों से संबंधित नहीं है? तो भीलों से संबंधित नृत्य की बात हो रही है। अब भीलों से संबंधित नृत्य कौन सा नहीं है? तो घुमरा, नेजा, द्विचक्री। यहाँ मैंने आपको बताया था कि जब नृत्य अपन ने पढ़े तो अपन ने ट्रिक बताई थी। क्या ट्रिक थी? कि गौरी घूमर गेर न दियो हार, है ना। ये किसकी ट्रिक थी? ये थी गरासियों की। गौरी गेर न, गौरी घूमर गेर न दियो हार, ठीक है। और यहाँ देखिए उस ट्रिक के हिसाब से मांदल नृत्य, सॉरी गौरी गौरी, ये जो ट्रिक थी ये भीलों की ट्रिक बताई थी भाई, गौरी भीलों की गौरी ने क्या बताई थी? भीलों की गौरी ने, भीलों की गौरी ने घूमर गेर को दियो हार, गेर ने दियो हार। ये ट्रिक थी किसकी? भीलों की ट्रिक थी, है ना, भीलों की गौरी थी। भीलों की गौरी ने घूमर गेर ने दियो हार, ठीक है। मतलब भीलों की जो गौरी नाम की लड़की थी उसने अपने शादी के स्टेज पर घूमकर दूसरे को हार पहना दिया था, ठीक है। तो अब देखिए इसमें से घुमरा नृत्य आ रहा है, नेजा नृत्य ये रहा आ रहा है, द्विचक्री नृत्य ये रहा आ रहा है, तो मांदल नृत्य नहीं आ रहा। ये मांदल नृत्य किसका है? ग्रासिया जनजाति का है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मांदल। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल अच्छा सवाल है, सीता माता अभ्यारण्य की स्थापना कब हुई? तो सीता माता अभ्यारण्य की स्थापना पूछी है। ऑप्शन देखिए, उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी, उन्नीस सौ उन्यासी विक्रम संवत, उन्नीस सौ छिहत्तर विक्रम संवत, उन्नीस सौ अठहत्तर विक्रम संवत। तो यहाँ जो सही जवाब होगा वो कौन सा होगा? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी, है ना। उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में सीता माता अभ्यारण्य जो उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ लव कुश झरने हैं, जहाँ सागवान के वन है, है ना, तो इसके लिए प्रसिद्ध है। जो ये प्रतापगढ़ में काफ़ी मुख्यतः स्थित है। तो यहाँ देखिए सीता माता अभ्यारण्य को ट्रिक याद रखने के लिए क्या कह सकते हैं, इस अभ्यारण्य में सीधे से याद किए जा सकते हैं। इतने अभ्यारण्य है लेकिन इनकी जो वर्ष है ये प्रमुखतः ऐसे मतलब रट के याद नहीं किया जा सकता। तो देखिए सीता माता जो है अपन रामायण देखते हैं, शादी करके आती है तो कहाँ चली जाती है? वनवास, वन में चली जाती है। फिर रावण से जीतकर इनको वापस लाया जाता है और वापस लाने के बाद क्या होता है, फिर से इनको क्या दे दिया जाता है, कुछ दिन आराम करवाते हैं अयोध्या में और फिर से इनको क्या कहाँ भेज दिया जाता है, वनवास पे भेज दिया जाता है। तो सीता माता रामायण में राम जी के साथ नहीं रही थी, है ना, तो साथ नहीं रही, क्या नहीं रही, साथ नहीं रही। और विक्रम संवत वगैरह किसी भी अभ्यारण्य की तिथि आपको याद नहीं रखनी है, आपको सिर्फ वर्ष पूछा जाएगा और वर्ष ही याद रखना है, तो इनमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो वर्ष में ही चलना। तो उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी, है ना, तो सीता माता सात नहीं रही, सात नौ, है ना, सात नहीं रही, ठीक है, किसके, राम जी के। तो ये इसका सही जवाब हो गया। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। मेवाड़ के शासकों के इष्ट देव कौन थे? मेवाड़ के शासकों के इष्ट देव देवनारायण जी, रूपनाथ जी, एकलिंग जी या फिर बिग्गा जी, है ना। तो ये पूछ लिया कि मेवाड़ के जो शासक है इनके इष्ट देव कौन थे? तो दोस्तों मेवाड़ के शासकों के जो इष्ट देव थे वो कौन थे?
एकलिंग जी थे। एकलिंग जी को जो मेवाड़ के शासक है, ये इनको क्या मानते थे? मेवाड़ का शासक मानते थे। क्या मानते थे? मेवाड़ का शासक मानते थे। और खुद को क्या मानते थे? इन एकलिंग जी का क्या मानते थे? दीवान मानते थे, है ना। तो ये सवाल भी याद रखना कि मेवाड़ के शासक खुद को किसका दीवान मानते थे? तो किसका दीवान मानते थे? एकलिंग जी का दीवान मानते थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, फुलवारी की नाल अभ्यारण्य, फुलवारी की नाल अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? भीलवाड़ा, उदयपुर, झालावाड़, जालोर। तो फुलवारी की नाल अभ्यारण्य जो है कहाँ स्थित है? उदयपुर में स्थित है। कहाँ है? उदयपुर में। तो इस सवाल का सही जवाब होगा उदयपुर में फुलवारी की नाल अभ्यारण्य स्थित है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, इसरलाट का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों इसरलाट का निर्माण किसने करवाया था? जय सिंह ने, सवाई प्रताप सिंह ने, मान सिंह ने या फिर ईश्वरी सिंह ने? हाँ, तो किसने करवाया था भाई? तो देखिए यहाँ इसका निर्माण करवाया था ईश्वरी सिंह ने, इसरलाट। और इसरलाट को क्या कहा जाता है? इसरलाट को सरगासुली भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सरगासुली, सरगासुली भी कहते हैं। इसरलाट का निर्माण ईश्वरी सिंह ने मराठों पर विजय के उपलक्ष्य में करवाया, लेकिन बाद में मराठों का जो आतंक है वो बढ़ा इन पर और इन्होंने मराठा, मराठों से डरकर इसी इसरलाट या सरगासुली पर से कूद कर क्या कर ली? आत्महत्या कर ली। तो ऐसा सवाल काफ़ी बार पूछा गया है कि मराठों से डर कर आत्महत्या करने वाला शासक कौन सा था? तो वो कौन सा था? ईश्वरी सिंह था। अगला सवाल, कौन सा विकल्प राजस्थान से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले पाकिस्तान के सिंध प्रांत से संबंधित नहीं है? तो आपको बता दूँ कि पाकिस्तान जो है इससे राजस्थान मतलब जो है पाकिस्तान के दो प्रांत है, एक तो सिंध और एक है पंजाब। ये दो प्रांत सीमा साझा करते हैं, है ना। तो इन दो प्रांतों के टोटल नौ जिले अपने राजस्थान से सीमा बनाते हैं। तो इसमें सवाल ये पूछना चाह रहा है कि सिंध प्रांत का जिला कौन सा नहीं है जो राजस्थान के मतलब सीमा नहीं बनाता है, ठीक है। तो ये सवाल आपको पूछा गया है। तो यहाँ देखिए ये जो तीन जिले हैं, ये तीन जिले किसके हैं? सिंध प्रांत के हैं। और ये कौन सा है? ये बहावलपुर किसका है? पंजाब प्रांत का है, पाकिस्तान का। तो यही तो सवाल है कि निम्न में से कौन सा जिला सिंध प्रांत का नहीं है, पाकिस्तान के सिंध प्रांत का, जो राजस्थान से सीमा नहीं लगाता है, ठीक है। तो देखिए पंजाब जो प्रांत है, पंजाब प्रांत, इसके तीन जिले हैं भाई। और सिंध प्रांत के कितने जिले लगते हैं राजस्थान के? नौ जिले लगते हैं। तीन जिलों में पंजाब प्रांत के कौन से है? बहावलपुर आ गया, बहावल नगर है, बहावल नगर है और रहीम यार खां है। कौन है? रहीम यार खां। सिंध प्रांत के कितने जिले हैं? छह जिले। ये कौन कौन से हैं? सुकर, घोटकी, खैरपुर, उमरकोट, थार पारकर, संगर। ये मैंने ट्रिक बताई थी आपको, इसकी ट्रिक बताई थी कि शक्कर घोट, क्या घोट? जैसे शक्कर घोट, शक्कर घोट खेर, शक्कर घोट खेर, उमर, उमर नाम होता है ना लड़के का, उमर, थार पार कर, थार पार कर घर आसी, काई खाबा आसी? शक्कर खाबा आसी आ घोटेड़ती। ठीक है, तो ये देखो सारा है ना, तो इसका मतलब ये सिंध प्रांत के जिले हैं। किसके? सिंध प्रांत के। शक्कर घोट खेर, खेर शक्कर घोट खेर, मतलब अपन कहते हैं ना कि खेर चलो कोई बात नहीं है, तो वो खेर है, यही वो खेर है, है ना। तो शक्कर, शक्कर घोट खेर उमर थार, है ना, थार पार करके, मतलब थार पार का मतलब थार पार कर घर आसी आ शक्कर खबा। ठीक है, तो देखो शक्कर ऊ की मात्रा लगाओ शुक्र बन गया, घोटकी, खैरपुर, उमरकोट, थार पार कर खुद आई और घर से संगर। ये जो है सिंध प्रांत के छह जिले हैं जो राजस्थान से सीमा साझा करते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, वैष्णव या भागवत धर्म से संबंधित शिलालेख कौन सा है? तो वैष्णव या भागवत धर्म से संबंधित शिलालेख कौन सा है? मानमो मानमोरी है भैया, मानमोरी, बसंतगढ़, गोसुंडा, गठियाला। तो मानमोरी शिलालेख जो है इसको इंग्लैंड ले जाते समय कर्नल टोड ने समुद्र में फेंक दिया था। ठीक है, बसंतगढ़ शिलालेख में राजस्थान में पहली बार छह सौ बयासी ईस्वी में क्या हुआ था? यहाँ लिखा हुआ मिला था राजस्थान के बारे में राजस्थानायादित्य शब्द। गोसुंडा शिलालेख इसका सही जवाब होगा। गोसुंडा शिलालेख जो है ये वैष्णव या भागवत धर्म से संबंधित और राजस्थान का सबसे प्राचीनतम शिलालेख है। ठीक है, तो इसे आप राजस्थान का सबसे प्राचीनतम शिलालेख कह सकते हैं। तो सबसे बड़ा शिलालेख किसे कहेंगे? विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख कहेंगे राज सिंह प्रशस्ति राजसमंद, जिसके लेखक रणछोड़ भट्ट तेलंग है। नौ चौकी की पाल पर 25 शिलालेखों में ये उत्कीर्ण है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। विश्व का सबसे बड़ा शिलालेख कौन सा है? अभी जवाब दे चुका हूं, राज सिंह प्रशस्ति, जिसके लेखक हैं रणछोड़ भट्ट तेलंग।
रणछोड़ भट्ट तेलंग, ये इसके प्रशस्तिकार है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। चंदेरी का युद्ध किन किन के बीच हुआ था? चंदेरी का युद्ध किन किन के बीच हुआ था? तो ये अपन क्विज में इसकी डिटेल सब कुछ मैं बता चुका हूँ और उन्हीं डिटेल्स में से ये क्वेश्चन उठाए गए हैं। बाबर का अफगानों के विरुद्ध, बाबर का इब्राहिम लोदी के विरुद्ध हुआ था या बाबर व मेदिनी राय के मध्य हुआ था? इसमें जो सही जवाब होगा वो होगा बाबर व मेदिनी राय के बीच चंदेरी का युद्ध हुआ था। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, राजस्थान का कौन सा जिला गुजरात के साथ सीमा साझा नहीं करता? ट्रिक बताई थी बीवी डीजे सु ल्यास्यू, है ना, बीवी डीजे सु ल्यास्यू। इसका मतलब हुआ बाड़मेर, इसका मतलब हुआ बांसवाड़ा। क्या दोनों है? हाँ जी दोनों है, तो दोनों कट हो गए। इसका मतलब हो गया डूंगरपुर, है ना, और इसका मतलब हो गया जालोर। तो जालोर भी है क्या? है जी जालोर, ठीक है, ये भी क्या हो गया? कट हो गया। एस का मतलब हो गया सिरोही, यू का मतलब हो गया उदयपुर। कहीं पर भी प्रतापगढ़ नाम नहीं आया इस ट्रिक में, तो प्रतापगढ़ जो जिला है वो गुजरात के साथ सीमा साझा नहीं करता। गुजरात के साथ सीमा साझा करने वालों में सबसे अधिक सीमा बनाता है उदयपुर और सबसे कम सीमा बनाता है कौन? बाड़मेर। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। गुजरात के साथ राजस्थान की सीमा लगती है 1022 किलोमीटर। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, भारत का कौन सा जिला मध्य प्रदेश के साथ सबसे कम सीमा साझा करता है? तो मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा कितनी करता है राजस्थान? तो ये करता है 1600 किलोमीटर। कितने? 1600 किलोमीटर की सीमा बनाता है। जिले कितने लगते हैं? राजस्थान के 10 जिले और मध्य प्रदेश के भी कितने जिले? 10 जिले लगते हैं। मध्य प्रदेश के भी 10 जिले लगते हैं। ठीक है, तो यहाँ देखिए 10-10 जिले हो गए दोनों के, 1600 किलोमीटर हो गई। अब इसमें यहाँ सबसे ज़्यादा सीमा कौन लगाता है? सबसे ज़्यादा तो लगाता है झालावाड़। सबसे कम सीमा कौन सा लगाता है? तो सबसे कम सीमा लगाता है भीलवाड़ा। ठीक है, तो याद रखिए सबसे ज़्यादा सीमा लगाएगा झालावाड़, सबसे कम सीमा लगाएगा भीलवाड़ा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, राजस्थान को प्रशासनिक दृष्टि से राजस्थान नाम कब दिया गया? तो दोस्तों राजस्थान को प्रशासनिक दृष्टि से राजस्थान नाम कब मिला था? ये मिला था 1950 में। कब मिला था? 1950 में। तो इस सवाल का सही जवाब होगा 1950। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल, पंजाब से राजस्थान का कौन सा जिला सबसे कम सीमा साझा करता है? तो पंजाब जो है इसके साथ अपनी सीमा लगती है 89 किलोमीटर, नवासी किलोमीटर सीमा लगती है। पंजाब के दो जिले और राजस्थान के दो जिले। पंजाब के कौन कौन से जिले हैं दो? वो है फजिलका, एक तो है फजिलका और दूसरा जो है वो है मुक्तसर। कौन सा है? मुक्तसर। तो फजिल्का और मुक्तसर। राजस्थान के कौन कौन से हैं? गंगानगर और हनुमानगढ़। कौन कौन से हैं? गंगानगर और हनुमानगढ़। तो देखिए इन दो जिलों में से राजस्थान की कौन सा जिला सबसे ज़्यादा सीमा बनाता है? तो मुझे एक बात बता दीजिए, गंगा जो है ये गंगा सिंह राजा था, पता है आपको, और हनुमान जो है, हनुमान बजरंगबली को कहते हैं। इन दोनों में से बड़ा कौन भाई? बड़ा तो हनुमान ही होगा ना, तो हनुमान होंगे बड़े। तो ये जो है अपने राजस्थान का जो जिला है पंजाब के साथ सीमा बनाने वाला, वो सबसे ज़्यादा सीमा कौन सा लगाता है? हनुमानगढ़ लगाता है। सबसे कम कौन? गंगानगर लगाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। राजस्थान के कितने जिले केवल अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित है? केवल अंतर्राज्यीय पूछा है, है ना। तो केवल अंतर्राज्यीय सीमा पर कितने जिले हैं? केवल अंतर्राज्यीय पर तेईस जिले हैं। ठीक है, यदि केवल शब्द को हटा दिया जाए और अंतर्राज्यीय पूछ लिया जाए तो तेईस में दो और ऐड हो जाएंगे, तो कितने हो जाएंगे? पच्चीस हो जाएंगे। पच्चीस हो गए, आठ कौन से हो गए? आठ हो गए अंतर्वर्ती जिले। तो राजस्थान में जिले टोटल कितने? तेईस जिले हो गए। ये एक समीकरण टाइप हो गया। केवल अंतर्राज्यीय पूछे तो तेईस कहेंगे, अंतर्राज्यीय कहेंगे तो दो और जोड़ देना, तो टोटल पच्चीस। पच्चीस और में आठ कम कौन से रह गए? तैंतीस में से आठ कम रह गए अंतर्वर्ती, जो किसी भी राज्य से अंतर्राज्यीय सीमा नहीं बनाते। अगला सवाल है, राजस्थान के कौन से जिले में मध्य प्रदेश व उत्तर प्रदेश के समान सामाजिक व्यवस्था पाई जाती है? तो कौन सा जिला ऐसा है जो मध्य प्रदेश की भी गुण है उसमें और उत्तर प्रदेश के भी गुण है उसके अंदर सामाजिक व्यवस्था में? ठीक है, तो ऐसा जिला चुनिए जो कॉमन हो, मतलब मध्य प्रदेश के साथ भी सीमा लगाए और उत्तर प्रदेश के साथ भी सीमा लगाए। तो राजस्थान का ऐसा जिला जो उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों के साथ सीमा बनाता है वो कौन सा है? वो है भरतपुर। तो इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? भरतपुर इस सवाल का सही जवाब होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई लोग कन्फ्यूजन में फंस जाते हैं इसमें। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। राजस्थान का कौन सा जिला है जिसका मुख्यालय उस जिले के नाम पर नहीं है? काफ़ी अच्छा सवाल। पिछली बार जो पटवार की एग्जाम हुई थी उस पटवार की एग्जाम में पूछा गया सवाल है ये कि राजस्थान का कौन सा जिला जिसका मुख्यालय उस जिले के नाम पर नहीं है। ये एग्जाम थी मेंस, पटवार मेंस की एग्जाम थी, जिसमें पूछा गया था राजस्थान का कौन सा जिला जिसका मुख्यालय उस जिले के नाम पर नहीं है। और पटवार मेंस मैंने दी थी तो उसमें ये सवाल मेरे समक्ष आया था। ठीक है, तो देखिए ये जो सवाल है इसका सही जवाब होगा राजसमंद। राजसमंद जिला जो है इस सवाल का सही जवाब होगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल आपके समक्ष, राज्यसभा के उपसभापति का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यसभा के जो उपसभापति है, देखिए यहाँ आपको याद क्या रखना है, एक तो राज्यसभा का कार्यकाल याद रखना है, ठीक है, राज्यसभा के सभापति का कार्यकाल याद रखना है, राज्यसभा के उपसभापति का कार्यकाल याद रखना है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल याद रखना है। देखिए इसमें कई है ना उल्ट फेर हो सकता है। क्या राज्यसभा का कार्यकाल पूछे तो अक्सर लोग छह वर्ष जवाब दे देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसका कोई कार्यकाल नहीं होता। राज्यसभा के सभापति होते हैं उपराष्ट्रपति, इसलिए उनका कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। राज्यसभा के सभापति का कार्यकाल कितना होता है भाई? सभापति का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। मतलब ऐसे याद नहीं रहे तो ऐसे देख लेना कि राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं, राष्ट्रपति होते, सॉरी उपराष्ट्रपति होते हैं। तो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष होता है। तो सभापति का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है, ठीक। और राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष होता है। उपसभापति जो है राज्यसभा के ही सदस्यों में से एक को चुना जाता है, तो इनका कार्यकाल भी कितना होता है? छह वर्ष होता है। जबकि सभापति जो मतलब सभापति उपराष्ट्रपति हो गए ना, तो उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। यहाँ उत्तर क्या होगा? राज्यसभा के उपसभापति का कार्यकाल पूछा तो उपसभापति का कार्यकाल कितना होगा? छह वर्ष होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य राजस्थान के कितने जिलों में फैला हुआ है? तो चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य में ध्यान दीजिएगा, ए ऑप्शन को टिक नहीं करना है। जिले पूछे गए हैं, यदि राज्य पूछे तो आप करेंगे तीन, लेकिन जिले पूछे गए तो आप कितने करेंगे? जिले करेंगे पाँच। कितने करेंगे? पाँच जिलों में फैला है। कौन कौन से हैं? कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, धौलपुर और करौली। कौन कौन से हैं? कोटा, बूंदी, सवाई माधोपुर, धौलपुर और करौली। ये पाँच जिलों में फैला है और तीन राज्यों में फैला है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा किसने कहा? तो अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा था किसने? भीमराव अंबेडकर ने कहा था। पंडित नेहरू ने किसको कहा? तो पंडित नेहरू ने कहा था प्रियम्बल को, मतलब प्रस्तावना को संविधान की आत्मा बताया था। ठीक है, तो प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने बताया? पंडित नेहरू ने बताया। अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा किसने कहा? भीमराव अंबेडकर ने कहा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल, कौन से अनुच्छेद के तहत सुप्रीम कोर्ट द्वारा राष्ट्रपति को सलाह दी जाती है? तो सुप्रीम कोर्ट जो है राष्ट्रपति को सलाह किस अनुच्छेद के तहत देता है, या राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से किस अनुच्छेद के तहत सलाह मांग सकता है? तो वो है वन फोर थ्री, एक सौ तैंतालीसवां अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है। अगला सवाल है, पी सत्यनारायण राव कमेटी की सिफारिश पर किस जिले में शिक्षा निदेशालय की स्थापना की गई? तो दोस्तों शिक्षा निदेशालय देखते ही आप अजमेर मत कर देना, क्योंकि पहला ऑप्शन अजमेर अजमेर ही मिलता है, अजमेर में आरबीएससी वगैरह है, राजस्व मंडल है, लेकिन शिक्षा निदेशालय कहाँ है? शिक्षा निदेशालय है बीकानेर, ठीक है। तो शिक्षा निदेशालय कहाँ है? शिक्षा निदेशालय की स्थापना की गई थी बीकानेर में। काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, अक्सर जो है 99% लोग गलत कर देते हैं इसको सुनते ही, अजमेर उत्तर करते हैं, लेकिन आपको बीकानेर करना है शिक्षा निदेशालय के नाम पर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नगरपालिका की कार्य व्यवस्था के लिए चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा कितने विषय दिए गए? मतलब कि नगरपालिका की व्यवस्था जो की गई बारहवीं अनुसूची में, इस बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा। तो इसमें पूछा गया कि ये जो बारहवीं अनुसूची में आपने नगरपालिकाएं जोड़ी तो नगरपालिकाओं को कितने विषय दिए? तो दोस्तों नगरपालिकाओं को दिए थे आठ, अठारह विषय। कितने दिए थे? अठारह विषय दिए। और इससे पहले जो ग्यारहवीं अनुसूची है इसमें अपन ने पंचायतें जोड़ी तो उनको कितने विषय दिए थे? पंचायतों को उनतीस विषय दिए थे, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रख लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों मूसी महारानी की छतरी कहाँ स्थित है? रणथंभौर में, चित्तौड़गढ़ में या फिर सरिस्का में? तो ये कहाँ स्थित है? ये स्थित है भाई सरिस्का में। सरिस्का अभ्यारण्य जो वहाँ स्थित है मूसी महारानी की छतरी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, जयपुर को गुलाबी रंग में किसने रंगवा दिया था? तो जयपुर को गुलाबी रंग में किसने रंगवाया था? तो प्रिंस अल्बर्ट आए थे, उनको, आ, उनके वो जब आए थे तो उनके स्वागत में जयपुर को गुलाबी रंग में रंगवा दिया। किसने रंगवा दिया था भाई? ये रंगवा दिया था प्रताप सिंह ने। किसने रंगवा दिया था? प्रताप सिंह ने इसको रंगवा दिया था जयपुर को पिंक कलर में, तो इसे पिंक सिटी कहा जाता है। सवाई जय सिंह ने क्या करवाया? जयपुर का निर्माण करवाया। पंडित जगन्नाथ ने क्या करवाया? पंडित जगन्नाथ ने करवा दिया था भाई, मतलब इस जो जयपुर है इस जयपुर की क्या रख दी थी? नींव रख दी थी, ठीक है, नींव रख दी थी। तो चलिए बढ़ते हैं। ये यहाँ भी मैंने क्या बता दिया, याद नहीं रहा प्रताप सिंह पर। अच्छा अच्छा, हाँ सही है सही है। जयपुर को गुलाबी रंग में किसने रंगवाया? अरे ये उल्टा बता दिया भाई मैंने, है ना, उल्टा बता दिया। जयपुर को गुलाबी रंग में किसने रंगवाया था? गुलाबी रंग में रंगवा दिया था। इसका उत्तर क्या होगा? ये थोड़ा गलत बता दिया। हम्म, अब देखिए, गुलाबी रंग की बात करें तो गुलाबी रंग में किसने रंगवाया था? राम सिंह सेकंड ने रंगवाया था, ठीक है। जयपुर की स्थापना किसने करवाई थी? सवाई जय सिंह ने करवा दी थी। प्रताप सिंह ने क्या करवाया था? प्रताप सिंह ने अपना जो हवा महल है इसका निर्माण करवाया था ना भाई। फ्लो फ्लो में मैंने ये ऑप्शन पढ़ा ही नहीं और यहीं तक है ना, पीछे आपको बोल रहा था कि कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ ऊपर से पढ़ गया यही जवाब दे दिया है ना।
चलिए अब ठीक है, गुलाबी रंग में रंगवाया किसने? राम सिंह ने। हवा महल का निर्माण करवाया किसने? प्रताप सिंह ने। और जयपुर की नींव किसने रखी थी? तो नींव रखी थी पंडित सम्राट जगन्नाथ ने। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। राजस्थान में त्योहारों का अंत होता है गणगौर से, शुरुआत किससे होती है? कजली तीज से, श्रावणी तीज से या हरतालिका तीज से? तो जो अपने यहाँ एक विदंती बोलते हैं कि तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर, तो तीज त्योहारा बावड़ी, वो तीज कौन सी है? श्रावणी तीज है। तो शुरुआत कहाँ से होती है? श्रावणी तीज से होती है और अंत गणगौर पर हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। विश्नोई संप्रदाय के अनुयायियों को कितने नियमों का पालन करना पड़ता है? तो बात करिए विश्नोई संप्रदाय की, देखो ये रहे बीस नौ ई, तो ये लिख दिया मैंने विश्नोई, लिख दिया ना विश्नोई, है ना। तो ये कितने नियम हो गए? उनतीस नियम। तो विश्नोई संप्रदाय के अनुयायियों को कितने नियमों की पालना करनी होती है? उनतीस नियमों की पालना करनी होती है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। कपिल मुनि का मेला कब भरता है? काफी अच्छा सवाल। कपिल मुनि का मेला कब भरता है? श्रावण शुक्ल पंचमी, भाद्रपद शुक्ल दशमी, आश्विन शुक्ल तृतीया या कार्तिक पूर्णिमा। तो कब भरता है भाई? कपिल, है ना, कपिल मुनि कैसे कह, तो कब भरता है? कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरता है कपिल मुनि का। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, आना सागर झील किनारे सुभाष उद्यान का निर्माण किसने करवाया? तो आना सागर झील के किनारे जो है सुभाष उद्यान का निर्माण किसने करवाया? जहांगीर। भाई मैं कहाँ जाना चाहूँगा? मैं जहाँ, मैं वहाँ जाना चाहूँगा जहाँ उद्यान हो। क्या हो? मैं जा वहाँ जाना चाहूँगा जहाँ उद्यान हो भाई, गार्डन हो। ठीक है, तो जहांगीर ने करवाया सुभाष उद्यान का निर्माण। ये जहाँ जाना चाहूँगा ये बता रहा हूँ किस लिए, क्योंकि अगले सवाल पे ही पता चल जाएगा कि कंफ्यूज होते हैं कि नहीं होते हैं। आना सागर झील है, सुभाष उद्यान है, मैं कहाँ जाना चाहूँगा? वहाँ जाना चाहूँगा जहाँ गार्डन हो, उद्यान हो। ठीक है, अगला सवाल है कि शाहजहाँ द्वारा निर्मित बारहदरी किस झील के किनारे हैं? ठीक है, बारहदरी किस झील के किनारे हैं? तो ये भाई आना सागर, आना सागर का ही सवाल ये अपन ऊपर पढ़कर गए हैं। ठीक है, तो ये आना सागर के किनारे हैं। बारहदरी का निर्माण करवाया शाहजहाँ ने और सुभाष उद्यान, है ना, सुभाष उद्यान का निर्माण करवाया किसने? सुभाष उद्यान का निर्माण करवा दिया जहांगीर ने। किसने? जहांगीर ने करवाया। तो मैं वहाँ जाना चाहूँगा जहाँ क्या हो, उद्यान हो, है ना। लेकिन यदि मान लो कि शाहजहाँ उस उद्यान तक नहीं पहुँच पाए तो शाहजहाँ, शाहजहाँ कहीं गालसी, शाहजहाँ बाहर गालसी। ठीक है, तो ते बारहदरी को निर्माण जहांगीर को मत करवा दीजिए और शाहजहाँ को उद्यान मत बनवा दीजिए। इसलिए मैं कंफ्यूज मिटाबान कह रहा हूँ, जहाँ जाऊँगा वहाँ उद्यान होगा। ठीक है, और शाहजहाँ बटे पू कौन सा कहना कहीं गालसी, बाहर गालसी। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल है, दूसरा परमाणु परीक्षण किसके कार्यकाल में किया गया? इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, मनमोहन सिंह या राजीव गांधी? तो दूसरा परमाणु परीक्षण किया गया था अटल बिहारी वाजपेयी के समय। नाम क्या दिया गया था? ऑपरेशन शक्ति नाम दिया गया था। पहला परमाणु परीक्षण इंदिरा गांधी के समय होगा, जिसे नाम दिया गया लाफिंग बुद्धा। क्या नाम दिया गया था? लाफिंग बुद्धा नाम दिया गया था।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल है, काफ़ी अच्छा सवाल है, राजस्थान से संसद में कितना प्रतिनिधित्व है? तो राजस्थान से संसद में प्रतिनिधित्व पूछा है, है ना, तो इसको भी सही से पढ़िएगा और फिर जवाब दीजिएगा। तो राजस्थान से संसद, संसद का मतलब क्या होता है? संसद का मतलब होता है राज्यसभा प्लस लोकसभा। ठीक है, तो राज्यसभा में कितने हैं? राज्यसभा में दस है, लोकसभा में कितने हैं? पच्चीस है। तो टोटल संसद में कितने कहोगे? पैंतीस कहोगे। तो संसद में राजस्थान का प्रतिनिधित्व कितना है? पैंतीस है। यदि राज्यसभा जो यहाँ विधानसभा प्रस्तावित है राजस्थान में गठन हो जाता है तो उसमें सदस्य कितने होंगे? प्रस्तावित सदस्य, तो वहाँ होंगे छियासठ सदस्य। ठीक है, तो चलिए आज का जो है अपने मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप पचास क्वेश्चन लिए थे, ये अपने कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है, तो अभी के लिए सभी को thank you, नमस्कार, धन्यवाद। रिक्वेस्ट है कि अभी तक किसी भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। ठीक है, अभी के लिए thank you. और ये जो अपनी क्विज टेस्ट चलने वाली है कंटिन्यू रहेगी।